हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे इंस्टेंट कीमा, जो बहुत जल्दी बन जाता है। अगर आपको खाना नहीं भी बनाना आता है तो आप इजीली बना सकते हैं। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। ये मैंने पैन लिया है, पैन में 500 ग्राम मिन्स ऐड कर दिया है। और finely chopped onion and finely chopped tomatoes इसे मैं ऐड कर दिए हैं। वन टेबलस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड कर दिया है। अब मैं सारे ड्राई मसाले ऐड करूँगी। फिर मसाले ऐड करने के बाद इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद one and half glass of water add करेंगे। इसे मिक्स कर देंगे। मिक्स कर दिया है। मिक्स करने के बाद मैं गैस ऑन कर दूँगी। मैंने इसको गैस पर रख दिया है कुक करने के लिए। एक बॉयल आ गया है। मैं कुकर में बना रही हूँ। कुकर का लिड लगा देंगे और थ्री विसल तक वेट करेंगे। जैसे थ्री विसल आ जाए उसके बाद हम चेक करते हैं। अब मैंने लिड निकाल दिया है और देखिए कीमा अच्छी तरह कुक हो चुका है। अब जो पानी रिमेनिंग है उसको हम ड्राई कर लेंगे। फुल गैस ऑन कर देंगे। बारी बारी से चलाते जाएँगे जैसे कि नीचे लगे नहीं। मैंने दूसरा पैन ले लिया है। अब पैन में मैंने घी लिया है टू टेबल स्पून। आप बटर भी ले सकते हैं, घी में ज़्यादा टेस्टी बनता है। मैंने इसमें वन बे लीफ ली है और टू क्लोव्स और थ्री कार्डमम्स ली हैं। यहाँ पर कीमा जो हमने ड्राई कर लिया था उसे ऐड कर देंगे और अब इसको अच्छे तरह भूनेंगे। टेन मिनट्स तक भून लेंगे। जब तक घी ना छोड़ दे तब तक भूनते जाइएगा। हाफ़ कप योगर्ट ऐड कर देंगे और इसको भी फाइव मिनट्स तक भून लेंगे। होने के बाद आप देखेंगे इसका बहुत अच्छा कलर आ जाएगा और ये घी भी रिलीज़ कर देगा।
देखिए, इसने घी भी रिलीज़ कर दिया है। मैंने यहाँ पर पानी ऐड कर दिया है ग्रेवी करने के लिए। एकदम ड्राई नहीं रखा है। इट्स अप टू यू, अगर आपको पसंद है ड्राई तो आप ड्राई रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने कटा हुआ हरा धनिया, कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर दी है और इसको मिक्स कर दिया है। अच्छी खुशबू आ जाएगी। देखिए, हमारा क्विक कीमा रेडी है। अब इसे सर्व करें, ऊपर से गार्निश करें। धनिया, पुदीना या हरी मिर्च कट करके डाल सकते हैं आप, और चाहें तो आप इसमें लेमन भी डाल सकते हैं। ये बहुत जल्दी बन जाता है, आप ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my channel.